परिचाए बच्चो पॉलिथीन और उसके आश्चारे जनक उप्योगों के बारे में हम सभी जानते हैं इन दिनों पॉलिथीन की थैलियों का चलन बहुत है और ये विभिन रूपों और आकारों में मिलती हैं आज विशुभर में खर्बों की संख्या में पॉलिथीन की थैलियों का उत्पातन किया जाता है ज्यादा तर खुदरा विक्रेता पॉलिथीन फिल्म का उप्योग करते हैं क्योंकि ये सामान पहक करने का सबसे आमसाधन है पॉलिथीन की विशुभर में उपयोग के कारण इन थेलियों की जगा वस्तता कोई अन्य वस्तू नहीं ले सकती छापों वाली इन थेलियों का उपयोग किया जाता है और ये आकरशक रंगों, डिजाइनों और विभिन आकारों में मिलती हैं और आखों को बहुत भाती है पॉलिथीन बहुलकों का केवल एक उधारण है ऐसे बहुत से बहुलक हैं जिनका उपयोग हम अपने दैनिक जीवन में करते हैं इसलिए बच्चो आज हम बहुलकों के बारे में जानेंगे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे बहुलकों को परिभाशित करना समबहुलकों और सह बहुलकों को परिभाशित करना बहुलकों का वर्की करण करना बहुलकन अभिक्रियाओं के प्रकारों की व्याख्या करना मुक्तु मूलक बहुलकन को परिभाशित करना अलग-अलग बहुलकों को समझना रबड की जानकारी प्राप्त करना बहुलकों के आणविक द्रविमान की गरना करना जैव निम्न करने ये बहुलकों को परिभाशित करना परिभाशा बहुलग बड़ी संख्या में छोटे अड़ों की संयोग से बने उच्च आणविक द्रविमान का एक योगिक होता है बहुलग आधोनिक रासायनिक उद्योग के मुक्के उत्वाथ हैं जो मौझूदा समाज की रीड का निर्माण करते हैं अपने तैनिक जीवन में हम प्लास्टिक की तश्टरियों, प्यालियों, मोटर गाडियों के टायरों और सीट कवरों, प्लास्टिक की थैलियों, बरसातियों, रेडियो, टीवी और कंप्यूटर के कैबिनेटों, कपड़े के भारी मात्रा में सिंथेटिक थागों, सिंथेट बहुलक होते हैं। एक बहुलक है जो एथिलीन के बहुलकं से प्राप्त होता है। एथिलीन अडू एक लक इकाईयां कहलाते हैं। पुन्द्रा वृत्त संदचनात्म की इकाईयों के स्वरूपों के अनुरूप बहुलकों का दो विस्तरित श्रिणियों में विभाजन किया जाता है। संबहुलक एक यही प्रकार के एक लकों से निरमित बहुलक संबहुलक कहलाते हैं। उधारण PVDF वाई निडिलीन फ्लोराइट से बनता है सह बहुलक एक से ज़्यादा प्रकारों की एकलक एकाईयों से बने बहुलकों को सह बहुलक कहा जाता है उधारण ब्योना S रबर एक तीन ब्यूटाडीन और स्टाइरीन से बनता है सुरोत के आधार पर बहुलकों का वर्गी करण इस प्रकार के वर्गी करण में तीन उपश्रेणिया होती है प्राकृतिक बहुलक प्राकृति में ज्यादा तर पेड़ पौधों एवं पशू सुरोतों में पाई जाने वाले बहुलक प्राकृतिक बहुलक कहलाते है पॉलिस्खराइट की तरहा बहुलक न्यूकली कमल और प्रोटीन जो पिड़ पौधों एवं प्राणियों की विभिन जीवन प्रक्रियाओं को नियंद्रित करते हैं कार्बनिक बहुलक कहलाते हैं अर्ध संशलेशित बहुलक इनमें से ज्यादा तर रासाइनिक रूपां तरण कर प्राक्रितिक रूप से पनपने वाले बहुलकों से लिए जाते हैं उधारन सेलिलोस डाई एसिटेट संशलेशित बहुलक प्रयोक्षाला में तैयार किये जाने वाले बहुलकों को संशलेशित बहुलक कहा जाता है उधारण, पॉली एथिलीन, संशलेशित रबर, नाइलॉन, पीवीसी, एवं टेफलॉन बहुलकों का पनावट आधारेत वर्गी करान इस प्रकार के वर्गी करण के अंतरगत तीन उपश्रेणियां आती है रैकिक बहुलक, इन बहुलकों में लंबी एवं रेखिये श्रिंकलाएं होती है उधारण, पॉली वाइनिल, क्लोराइट और नाइलॉन शाकित श्रिंकला बहुलक इन बहुलकों में रैकिक श्रिंकलाएं होती है जिनकी कुछ शाकाएं होती है उधारण, निम्न घनत्व पॉलिथीन एवं ग्लाइकोजेन तिरियक बद बहुलक इन बहुलकों का विर्चन सामानी स्थिती में दूई क्रियात्मक और त्रीक्रियात्मक एकलकों से होता है और इन में मजबूत विभिन रैकिक बहुलक श्रंकलाओं के बीच सह संयों जगबंध होते हैं। उधारण, बेकिलाइट और मेलेमीन बहुलकन के प्रकार के अनुरूप वर्गी करण वर्गी करण के इस प्रकार के अंतरगद दो उपश्रेणियां आती हैं। योगच बहुलक एकलक इकाईयों का बढ़ती बहुलक श्रंकला में किसी उप उतपाद अणूं के विनाश के बगएर बार-बार योग होता है। बहुलक के एकलक की तरह ही उसका अपना अनुभूती मूलक सूत्र होता है। एकलक आसम प्रिक्त योगिक होते हैं। आम तोर पर एथिलीन के व्यूत्पन। उधारण पॉलियथिलीन। योगज बहुलक दो अलग-अलग एकलकों के योगात्मक बहुलकन के मेल से भी प्राप्त हो सकते हैं। उधारण व्यूना एस। संगनन बहुलक। इन बहुलकों का विर्चन दो अलग-अलग दूई क्रियात्मक या त्री क्रियात्मक एकलकिकायों के बीच पुंद्रा वृत्त संगनन अभिक्रिया से होता है। इस संगहनन बहुलकन अभिक्रिया की साथ साथ जल, एलकोहॉल या हC-L जैसे सरल अडूं का हिरास होता है। उधारण नाइलोन 66 का विर्चन वसात्मक यानी एडिपिक अमल से हेक्सामेथिलीन के संगहनन से होता है। बहुलकों का आणविक बलों के आधार पर वर्गिकरण इस प्रकार के वर्गिकरण के अंतरगत चार उपश्रेणिया आती हैं। प्रत्यास्त बहुलक ये वे बहुलक हैं जिनमें बहुलक श्रिंकलाएं दुरबल दम अंतराणविक बलों के द्वारा एक दूसरे से बंधे होते हैं ये कमजोर बल बहुलकों को फैलने की छूट देते हैं श्रिंकलाओं के बीच कुछ तिरियक बंध होते हैं जो बलों के निर्मुक्त होने के बाद बहुलकों को संकर्शन कर उनकी प्रारंभिक वस्था मिलाने में साहेता करते हैं उधारन वलकनी क्रेत रबर रेशे रेशे बनाने की प्रक्रिया में कामाने वाले बहुलकों में तनन सामर्थे एवं मापांक वचो होते हैं हाइड्रोजन बंध जैसे आकर्शन के प्रबल अंधराणविक बल होते हैं इन प्रबल बलों के कारण श्रिंकलाइन निविट संकुलित भी हो जाती हैं और क क्रिस्टलिये प्रक्रिती प्रदान करती हैं उधरन नैलोन श्याजट ताप सुघटे बहुलकों में व्याप्त अंतराणविक आकर्शन बल संतुलित होते हैं इसलिए उन्हें गर्म कर आसानी से ढ़ाला जा सकता है ताप सुघटे बहुलकों की श्रंकलाओं में तिरियक बंद नहीं होता। उधारण पॉलिथीन एवं पॉलिस्टाइरीन। ताप दिरड बहुलक। ये बहुलक निम्न आणविक द्रवेमान अर्थ द्रव बहुलकों से बने होते हैं, जो किसी सांचे में गर्म किये जाने पर दुर गल्निये हो जाते हैं और अगुलन शील ठोस द बहुलक की विभेनिश रंकराओं के बीच विस्तरित त्रियक बंधता होती है। खुदारण बैकलाइट। बहुलकन अभिक्रियाओं के प्रकार बहुलकन अभिक्रियाओं के दो प्रकार हैं। योगात्मक बहुलकन अथवा श्रिंखला वृद्धी बहुलकन। इस बहुलकन में बहुलकों का निर्मान एक ही प्रकार के एकलक अथवा भिन एकलकों के अड़ों के परस पर योग से इस बहुलकन में एकलक एकाईयों का मुक्तमूलक जैसे किसी अभी क्रियाशील मद्धिवर्ती का वेहन करने वाली बढ़ती श्रंखला से आनुक्रमिक योग होता है। संगनन बहुलकन अध्वा पदशा व्रिधी बहुलकन ये श्रंखला बध्ध स्वातंत्र अभिक्रियाँ से होता है। मुक्तमूलक बहुलकन श्रंखला व्रिधी का आरंब मुक्तमूलकों के द्वारा उन योगिकों के शरंण से होता है जिनें प्रारंभक कहा जाता है। उधारण एथिलीन का बहुलकन मुक्तमूलक तंद्र के द्वारा होता है जब इसे एक हजार परमाणों के दाप पर किसी प्रारंभक की अल्प मात्रा के साथ गर्म किया जाता है जो शारित होकर मुक्तमूलकों को जन्म देता है। मुक्तमूलक बहुलकन निम्निचरणों में होता है। श्रिंखला प्रारंभन इसमें प्रारंभक का अक्षरण होने के फल जरूब मुक्तमूलकों का विर्चन होता है। मुक्तमूलक आर डौट हलकीन एकलक के दुईबंद से जुड़ जाता है जिससे एक बहतर आकार के मुक्तमूलक का जन्म होता है। श्रिंखला संचरण नए और अधिक बड़े आकार के मूलकों के साथ ओपर वर्णित अनुक्रम की पुन्ड़ा वृत्ति से ये अभिक्रिया आगे बढ़ती है। एथिलीन की आनुक्रमिक एकाईयों के योग से श्रिंखलाएं तब तक संचरण करती रहती हैं जब तक की संयोजन या वेश्यम में उन्हें रोग नहीं देता। श्रिंखला समापन बढ़ते बहुलकों की समाप्ति पर ये मूलक अपने आप से एक हाइडोजन अड़ों को अलग भी कर सकता है। श्रिंखला शाखन इससे श्रिंखला शाखन होता है। पॉलिथीन सबसे ज्यादा उप्योग किये जाने वाला योगजबहुलक है। आजकल दो प्रकार की पॉलिथीन तयार की जाती हैं और उनके कों अलग-अलग होते हैं। अलप घनत्व पॉलिथीन इसे डाई ऑक्सीजन या पैराउक्साइट की उपस्थिती में 350-570 केल्विन और 1000-2000 परमाउदा पर तयार गिया जाता है। इस प्रकार तयार पॉलिथीन की एक शाखित श्रिंखला संदचना होती है। शाखन के कारण अणवों की बंधने की शमता अच्छी नहीं होती और इसलिए इसका घनत्व और गलनांक न्यून होते हैं। अलप घनत्व पॉलिथीन रसाइनता अक्रिये या जड़ होती है। ये कठोर, किंतु, लचीली और विद्ध की अलप जालग होती है। इसका उप्योग सामानों के लिए पैकेज के रूप में बड़े पैमाने पर होता है। इसका उप्योग बिजली के तारों के विद्ध रोधन और खिलोनों के निर्मान में किया जाता है। उच्छ घनत्व पॉलिथीन इसका उतबादन एथिलीन के समनवयन बहुलकन से किया जाता है। इसमें एथिलीन को सीगलर नट्टा की उपस्थिती में 330-350 केल्विन पर गर्म किया जाता है। इस तरह तैयार इस पॉलिथीन में बहुलक अड़ों की रैखिक श्रंखलाएं होती है। इन श्रंखलाओं की बंधने की उच्छ क्षमता के कारण इस पॉलिथीन का घनत्व और गलनांक उच्छ होते हैं। उच्छ घनत्व पॉलिथीन एक पारभासी बहुलक होती है। ये रसायनता अक्रिये होती है। किन्तो इसमें तनन सामर्थे, कठोरता और द्ररता अधिक होती है। इसका उप्योग पाईपों, बाल्टियों, कूड़ा पात्रों और अन्य घरेलू सामानों के निर्मान में कि जाता है। पॉलिप्रोपीन पॉलिप्रोपीन का बहुलक होता है। इसका विर्चन, सीद्गलर, नट्टा की उपस्थिती में पॉलिप्रोपीन को गर्म कर किया जाता है। सामानने मूलक श्रेंखला, बहुलकन, उच्च क्रिस्टलिय, आइसो, टैक्टिक, पॉली प्रोपीलीन का विर्चन करता है। ये पॉलिथीन से अधिक द्रड और प्रबल बहुलक होता है। इसका उप्योग वस्त्र और खादे सामगरी की पैकिंग के लिए किया जाता है। इसका उप्योग मोटर गाड़ियों के सीट कवरों, दरी के रेशों और रस्सियों के निर्मान हेतू किया जाता है। इसका उप्योग पानी के पाइपों और वाशिंग मशीन के पुर्जों के निर्मान के लिए किया जाता है। पॉली टेट्रा फ्लोरो एथिलीन यानि टेफलाउन टेट्रा फ्लोरो एथिलीन अणूं पॉली टेट्रा फ्लोरो एथिलीन की एकलग इकाई होते हैं इसका निर्मान अमोनियम पेराउकसाइट की उपस्थिती में दाप के अधीन किया जाता है ये एक अती कठोर पदार्थ है जो ताप, अमल या ख्यार क्रिया का रोधी होता है ये बिजली का कुछ अलग है इसका उप्योग बरतन भाड़ों को अचिपकाउ यानि नॉनिस्टिक बनाने के लिए उन पर मुलम्मा चड़ाने में किया जाता है इसका उप्योग सील एवं गैस्केट बनाने में किया जाता है जो दबावों को जहल सकते हैं इसका उप्योग उच्चक्शमता के विद्ध संयत्रों के लिए रोधन के रूप में किया जाता है पॉली एक्रिलो नाइट्राइल पी ए एन ये एक संशलेशित अर्ध क्रिस्टलिये कार्बनिक पहुलग रेजिन है पैराउक्साइड उद्प्रेरक की उपस्तिती में एक्रिलो नाइट्राइल के योगज पहुकलन से पॉली एक्रिलो नाइट्राइल बनता है हालकि ये ताप सुघटे होता है किन्तु ये सामानी स्थितियों में गलता नहीं है P.A.N. डेशे, दाग, रासायनिक पदार्थ, कीट और कवक रोधी होते हैं इसका उप्योग उनकी प्रतिस्थापी के रूप में और लोन के उत्पादन में किया जाता है जिसका उप्योग कपड़े, दरियां और कंबल बनाने में किया जाता है श्रिंकला में एमाइड जोड से युक्त बहुलकों को पॉलियमाइड कहा जाता है नैलोन 66 ये वसात्मक, एडिपिक अमल और हेक्सामेथिलीन डायमीन का एक बहुलक है इसे बुनाई उपकरणों से किसी चादर या रेशो में ढ़ला जा सकता है नैलोन रेशों का तनन सामर्थे उच्छ होता है वे कठोर और अपघर्शन रोधी होते हैं वे सौभाव से लचीले भी होते हैं इसका उप्योग ब्रिसल और ब्रशों के निर्बान में किया जाता है इसका उप्योग वस्त्र उद्द्योग में दरियां और वस्त्र बनाने में किया जाता है इसका उप्योग इलेस्टिक होसरी में मरोड़दार नायलोन के रूप में किया जाता है नायलॉन 6 ये कैप्रो लेक्टम एकलग से प्राप्त होता है जल अब घटन के साथ 6 एमीनों कैप्रोईक अमल में गर्म किये जाने और गर्म करना जारी रखने पर कैप्रो लेक्टम स्वाता संखनित और बहुलकित हो जाता है जिसके फल स्वरूप नाइलॉन छे बनता है इसका उप्योग टायर के तारों, वस्त्रों और रस्यों के उत्पादन में किया जाता है पॉलियस्टर वे बहुलक जिनमें इस्टर जोड़े होते हैं, पॉलियस्टर कहलाते हैं ये बहुलक टायूल के साथ डाई एसिट के संखन बहुलकन किया से तयार किये जाते हैं टेरिलीन, डेक्रॉन ये एथिलीन ग्लाइकॉल एवं टेरी फिदेलिक अमलिकी संघनन बहुलकन क्रिया से तैयार किया जाता है। ये बहुलकन जिंक एसिटेट एवं अंजन ट्रायोकसाइड यानि एंटिमनी ट्रायोकसाइड युक्त उत्प्रेरक की उपस्थिती में 420 से 460 किताब पर किया जा जाता है। टेरीलीन के रेशे दिरड, क्रीजरोधी, टिकाउ और अल्प आद्रता अफशोशनक्षमता वाले होते हैं। इसका उप्योग धवन और पहनने के कपड़ों, टायर के तारों और सीट बेल्टों के निर्मान में किया जाता है। इसका उप्योग रूई और उन का सम्मिश्रन बनाने में किया जाता है, जिससे उन में निखाराता है, और उनकी जुड़ियां तथा कटपट रोधी क्षमता में वृत्धी होती है। फिनॉल फार्मिल्डी हाइट बहुलक यानि बेकलाइट ये बहुलक शारिये मात्यम में फिनॉल और फार्मिल्डी हाइट की अभिक्रिया से तयार किये जाते हैं। बेकलाइट एक तरियक पद्ध ताप द्रड बहुलक है। बिजली के सामान और कई अन्य वस्तुएं बनाने में किया जाता है। सल्फोनी कृत बेकलाइटों का उप्योग गुरुजल को कोमल बनाने के लिए आयन विनिमे रेजिनों के रूप में किया जाता है। मेलेमीन फार्मेल्डी हाइट बहुलक मेलेमीन और फार्मेल्डी हाइट के सह बहुलकन से मेलेमीन फार्मेल्डी हाइट बहुलक बनता है। मेलेमीन बहुलक बिलकुल सख्त होता है और इसका उप्योग प्लास्टिक के बर्तन बनाने में किया जाता है। मेलेमीन से बनी प्यालियां, तश्टरियां और अन्ने वस्टूएं गिरने पर तूटती नहीं। प्राक्रितिक रबर प्राक्रितिक रबर कार्बनिक योगिक, पॉली आइसोप्रीन और कुछ अन्ने कार्बनिक योगिकों तथा जल का मिश्रण होता है। रबर का वलकनी करण रबर को गंधक के साथ गर्म किया जाता है। इसका उप्योग मोटर गाड़ी के टायरों के निर्वान में किया जाता है। संशिलेशित रबर कहलाते हैं। ये ताप रोधी, तेल और विलायक रोधी अधिक लचीले होते हैं और इन में अब घर्षन रोधन ख्षमता अधिक होती है। संशिलेशित रबरों का विर्चन नियोप्रीन नियोप्रीन क्लोरोप्रीन के मुक्त मूलक बहुलकन से बनता है। ये ताप प्रतिरोधी होता है। ये वनस्पती एवं खनिज तेलों का प्रतिरोधी होता है। इस कौपयोग वहाग पट्टियां, गैस्केट और हॉस बनाने में किया जाता है ब्यूना एन ये एक, तीन, ब्यूटाडाइन और एक्रिलो नाइट्राइल के सह बहु कलन से प्राप्त होता है ये पेट्रॉल, तेल और कार्बनिक विलाइकों का प्रतिरोधी होता है इसका प्योग तेल सली और टंकी के लिए इस तर बनाने में किया जाता है बहुलकों का आणवेक द्रवेमान बहुलकों के निर्मान के दौरान बहुलकों की श्रंखलाओं की लंबाई उनके निकट पाए जाने वाले एक लकों पर निर्भर करती है अभी क्रिया वाहिका में एक लकों की संख्या अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग होती है दूसरे स्थान की संख्या से भिन होती है इसलिए किसी बहुलक में विवन लंबाईयों की श्रंखला हो सकती है और यही कारण है कि आणविक द्रवेमान हमेशा औसत के रूप में निकाला जाता है इस औसत को भार औसत आणविक द्रवेमान कहा जाता है इस प्रकार के आणविक द्रवेमानों के अनुपात को बहु परिक्षेपी सूचकांग यानि पॉली डिस्परसिटी इंडेक्स कहा जाता है प्राक्रितिक बहुलकों में PDI कमान इकाई होती है किन्तु संशलेशित बहुलकों में PDI कमान इकाई से बड़ा होता है PDI कवप्योग किसी बहुलक की एक रूपता के निर्धारन के लिए किया जाता है जैव निम्निनी करणिये बहुलक जैव निम्निनी करणिये बहुलकों को किन्वग उत्प्रेरित अभिक्रियाओं से छोटे टुकडों में तोड़ा जा सकता है इसके लिए आवश्चक किन्वग सुक्ष्म चीवों दोरा तयार किये जाते हैं जैव निम्निनी करणिये बहुलकों के कार्बन कार्बन बंद किन्वग उत्प्रेरित अभिक्रियाओं के प्रती अक्रिये होते हैं और इसलिए वे खैर जैव निम्निनी करणिये होते हैं इन बहुलकों को जैव निम्निनी करणिये बनाने के लिए हमेश रंखलाओं में कुछ बंद डालने होते हैं ताकि ये किन्वगों दोरा आसानी से तूड सकें किसी बहुलक को जैव निमनी करणिये बनानी के लिए, बहुलक में हाइड्रो लाइजेबल एस्टर गुरुप का अंतरवेशन सबसे उतक्रिष्ट विदी है। उधारण अगर मुलक बहुलकन से गुजर रहे किसी एलकीन में एसिटल मिलाया जाए, तो बहुलक में एस्टर गुरुप का अंतरवेशन हो जाएगा। बहुलक में उपस्थित दुरुबल कणियों में प्राकिन्म उत्प्रेरित हाइड्रोलिसिस के प्रती सुग्राहिता होती है। पॉली हाइड्राक्सी ब्यूट्रियेट को बीटा हाइड्राक्सी वेलेरेट ये तीन हाइड्राक्सी ब्यूट्रिक अम्ल और तीन हाइड्राक्सी पेंटेनाइक अम्ल का एक सह बहुलक है इसका प्योग अस्थी विकलांगता को कम करने वाले उपकरणों के निर्मान और ओशदों के नियंतरित मोचन में किया जाता है। किनवकी क्रिया से इस बहुलक के निम्ननी करण के बाद PHBV के कैपसूल में बंद ओशद मुक्तो होता है। क्या आप चानते हैं? पॉलिथीन का केवल सड़ना शुरू होने के लिए 450 वर्ष की अविशक्ता होती है। फिर इसके पूरी तरह सड़ने में 50-80 वर्ष और लग जाते हैं। बोतल बंद पानी का जो मूले आप चुकाते हैं उसका 90 प्रतिशत अंश प्लास्टिक की उस बोतल पर खर्च होता है। जबकि केवल 10 प्रतिशत का खर्च आपको मिले पानी पर आता है। दुनिया भर का मत से उद्योग, भारी मात्रा में पॉलिथीन का कच्रा महा समुद्रों में भेगता है। पैकेजिंग, प्लास्टिक के जालों, डोरियों और प्लवन शील पदार्थों समेत हर वर्ष, डिर लाक टन, कच्रा, पानी में डाला जाता है। सारांच आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में तोहराएं। एक बहुलक भारी संख्या में सूख्ष्म अडूओं के योग से बना उच्च आणविक द्रवेमान का योगिक होता है। योगज बहुलकों में बहुलक की बढ़ती श्रंखला में किसी भी उप उत्पाद अणों के हिरास के बगएर एक लग इकाईयों का बार बार योग होता है। संगनन बहुलक दो अलग-अलग दुई क्रियात्मक अथवा त्री क्रियात्मक एक लग इकाईयों के बीच पुंद्रा वृत्त संगनन अभी क्रिया से बनते हैं। जिन बहुलकों में बहुलक श्रिंखलाएं आपस में दुर्बलतम अंतराणविक बलों से जुड़ी रहती हैं। वोनें प्रत्यास्त बहुलक कहा जाता है। ताप दृड़ बहुलक अलप आणविक द्रविमान अर्ध द्रव बहुलकों से बनते हैं जो किसी साचे में गर्म करने पर दुर्गल्निये बन जाते हैं और एक अगुलनशील कठोर पिंड बनाते हैं। श्रंकला के एमिट बन्ध वाले बहुलक पॉली एमिट कहलाते हैं। कर दो आदे की किसी एंग भाले बन्ध बन्ध बन्त फ्रेजील का वाले ओमिट बन्ध रहीं। झाल झाल